Yes, hello everyone, Hitesh here, and today we're gonna talk about the last and final movie of Star Wars series. अगर मेरी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर की बात करी जाए तो ये मूवी इस सीरीज की इलेवेंथ मूवी है और अगर रिलीजिंग ऑर्डर या फिर इसके एपिसोड वाइज देखा जाए तो ये इसका नाइन्थ एपिसोड है। एंड आई होप कि आपने अभी तक के मेरे एक्सप्लेन किए हुए star wars के पुराने पार्ट्स को जरूर देखा होगा और कुछ लोगों को ये जानकर बहुत खुशी होगी कि आखिर ये फालतू की सीरीज यहाँ पर खत्म होने जा रही है। लेकिन आप लोगों को बता दूं कि ये फालतू की सीरीज कुछ लोगों के लिए एक ड्रीम है जिन्होंने अपने बचपन से star wars को अपना बनाकर रखा था। जहां पर कुछ विलन्स की तरफ से उनकी आंखों से आंसू आए तो कुछ सुपर हीरोज ने उनके दिलों में अपने लिए एक जगह बना ली। और अब तक जो आप लोगों ने डिमांड करी थी कि star wars लेकर आइए, तो भाई साहब सारी star wars की पूरी कंप्लीट सीरीज को बेहतरीन तरीके से ऑलरेडी आज कंप्लीट कर दिया जाएगा, because this is the last part of this whole series जिसका नाम है Star Wars the rise of Skywalker. So now without wasting time चले आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम ये देख पाते हैं कि अब एम्परर वापस से जिंदा हो चुका है, जिसे कि इस पूरी सीरीज के सिक्स्थ एपिसोड में डार्थ वेडर ने एयरशाफ्ट से नीचे फेंक कर मार दिया था, मगर वो उस वक्त मरा नहीं था बल्कि जिंदा था और इतने समय तक अपने शरीर को रिपेयर कर रहा था। और अब जब अपने शरीर को वापस पा लेने के बाद में एम्परर अपने वजूद में आ चुका था तो उसने रेजिस्टेंस यानी कि बागियों को ये धमकी दी डाली थी कि वो अब फाइनल ऑर्डर लेकर आएगा। यहाँ पर बेसिकली फाइनल ऑर्डर का मीनिंग ये है कि उसकी सबसे खतरनाक टीम जिनके पास बड़े-बड़े लेजर गन शिप्स होंगे और साथ ही उनके एक ही वार से पूरे प्लेनेट के प्लेनेट तबाह हो जाएंगे। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है जनरल लिया पर, जो कि अपने ही कुछ बागी साथियों को फर्स्ट ऑर्डर के अंदर बीइंग ए जासूस बनाकर भेज देती है और वही जासूस डार्क फोर्सेस की सारी इंफॉर्मेशन इन तक पहुंचाते हैं। मीनवाइल जनरल लिया रे को भी एक जेडाई योद्धा बनाने की ट्रेनिंग दे रही है, क्योंकि इतने टाइम तक उसने ल्यूक स्काईवॉकर के साथ में ट्रेनिंग ली थी मगर उसे कंप्लीट नहीं किया था, जो कि होते हैं खुद लिया के भाई। लेकिन अब ट्रेनिंग कंप्लीट करने में लिया उसकी हेल्प करने लगती है, जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है काइलो पर, जो कि इस वक्त कुछ गार्ड से लड़ रहा होता है। उसकी लाइट सेबर और उसकी फोर्स के आगे तो मानो कोई टिक ही नहीं पा रहा था और देखते ही देखते हुए एक एक करके सभी को मार डालता है और वहां से एक वे फाइंडर डिवाइस को हासिल कर लेता है, जो कि बेसिकली एक ट्रायंगल शेप का डिवाइस होता है। और इस डिवाइस की खास बात यह होती है कि इसकी मदद से डार्क फोर्सेस को यूज करने वाले लोगों को ढूंढा जा सकता है, अब चाहे वो किसी भी प्लेनेट पर हो या फिर किसी भी स्पेसशिप से स्पेस में गुजर रहे हों। और अब तो काइलो उस डिवाइस की मदद से दूसरे ओर डार्क फोर्सेस के मालिकों को ढूंढने की कोशिश करता है। वो अपने स्पेसशिप से लाइट की स्पीड से ट्रेवल करता हुआ हर किसी के पास जाने की कोशिश करता है और फाइनली एक प्लेनेट एक्सिगोल तक पहुंच जाता है। वहां पर काइलो को एम्परर मिलता है, जो कि उसे बताता है कि उसी ने सुप्रीम ऑर्डर को बनाया था, जो कि अब तक काइलो को ऑर्डर्स देता आया था। एम्परर उसे पूरी तरीके से अपना शागिर्द बना लेता है और साथ ही उसे अपने फाइनल ऑर्डर और लेजर बेस स्पेसशिप्स के बारे में बताता है और अब ये सब कुछ उसके हवाले कर देता है और उसे एक फाइनल टास्क देता है कि तुम्हें जाकर रे को खत्म करना होगा, जो कि इस वक्त जनरल लिया से जेडाई बनने की ट्रेनिंग ले रही है। मीनवाइल सीन शिफ्ट होता है चुबाका, पो, फिन और आर टू डी टू पर, जिन्हें की ये इन्फॉर्मेशन मिली होती है कि एम्परर भी इस वक्त तक ज़िंदा है और अभी वो एक्सिगोल प्लेनेट पर है, जिसके बाद तो ये सारे लोग मिलकर इस इंफॉर्मेशन को जनरल लिया और साथ ही रे को बताते हैं, जहाँ पर रे कहती है कि वो उस एम्परर को ढूंढेगी और उसे खत्म कर देगी। मगर उसके फ्रेंड्स उसे अकेले जाने देना नहीं चाहते थे, क्योंकि वो जानते थे कि एम्परर काफ़ी ज़्यादा ताकतवर है और उसकी ताकत के आगे कोई नहीं टिक सकता। तो रे कहती है कि ठीक है, मेरे साथ तुम लोग भी चल सकते हो। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लमेटिक बात ये थी कि एक्सिगोल प्लेनेट तक का रास्ता इन्हें पता नहीं था। तभी रे को याद आता है कि ल्यूक के पास में एक किताब थी जिसमें उसने वेफाइंडर का ज़िक्र किया था कि पसाना नाम के प्लेनेट पर एक ऐसा डिवाइस है जिसके ऊपर वेफाइंडर को ढूँढने की इंफॉर्मेशन लिखी है। यानी कि अगर वो डैगर यानी कि वो चाकू मिल गया जिसके ऊपर वेफाइंडर को ढूँढने की लोकेशन लिखी है तो ये लोग वेफाइंडर तक पहुँच जाएँगे और वेफाइंडर तक पहुँच गए तो उसके बाद तो सीधा एक्सिगोल प्लेनेट तक पहुँच जाएँगे और अगर एक्सिगोल प्लेनेट तक पहुँच गए तो फिर तो एम्परर मिल ही जाएगा। देख रहे हो मतलब कितना कंफ्यूजन है, पर कोई बात नहीं, इसी कंफ्यूजन को दूर करते हुए coming back to the main story, ये सभी लोग अब पसाना प्लेनेट पर पहुँचते हैं जहाँ पर उन्हें चिबाका के मास्टर और साथ ही हान सोलो के बेस्ट फ्रेंड भी मिलते हैं और अब ये दोनों भी उस डिवाइस को ढूँढने में मदद करते हैं जो कि वे फाइंडर को फाइंड कर सकता है। हालाँकि ऐसा करने में इन्हें काफी मुश्किल आती है, लेकिन फाइनली ये सभी मिलकर उस चाकू को ढूंढ लेते हैं जिसके ऊपर वे फाइंडर को फाइंड करने के सारी इंफॉर्मेशन लिखी थी। लेकिन इस पर जो लैंग्वेज लिखी थी उसे पढ़ा नहीं जा सकता था और अगर कोई पढ़ सकता था तो वो थे सिर्फ और सिर्फ डार्क फोर्सेस के मालिक। सी पी थ्री उसे रीड करने की कोशिश करता है, मगर ये लैंग्वेज उसके सिस्टम से उड़ा दी गई थी क्योंकि सिर्फ डार्क फोर्सेस के लोग ही इस इंफॉर्मेशन को अपने पास रखना चाहते थे। ये सभी इस वक्त एक शिप पर होते हैं और ये उस शख्स का शिप होता है जिसका ये चाकू था। लेकिन अब क्योंकि काइलो रे के माइंड से कनेक्ट कर सकता था तो वो भी उस वक्त यहाँ पर पहुँच जाता है। यहाँ पर इन सभी के बीच में एक दमदार फाइट दिखाई जाती है and as usual Star Wars की सीरीज है तो टॉप सीजीआई ग्राफिक्स और वीएफएक्स तो होना लाजमी है। वेल, यहाँ पर काइलो और उसके फर्स्ट ऑर्डर के स्ट्रॉम ट्रूपर्स चिबाका को कैद करके अपने साथ लेकर जा रहे होते हैं, मगर इसी बीच रे अपनी पावर्स का यूज करती है, उन पर फोर्स का इस्तेमाल करके उनके शिप को रोकने की कोशिश करती है, मगर अचानक से उसका ध्यान डाइवर्ट हो जाता है और उसके हाथ से एक जोरदार बिजली निकलती है और वो शिप वहीं पर तबाह हो जाती है। रे को लगने लगता है कि उसने चिबाका की जान ले ली, इस वजह से वो काफी ज्यादा नाराज हो जाती है। जिसके बाद ये सब लोग वहाँ से निकलकर स्पेस में दूसरे उल्का पिंडों से बचते हुए एक चट्टान के पीछे छिपकर अपने ही कुछ लिंक से एक ड्रॉइड स्मिथ को ढूंढते हैं। ड्रॉइड स्मिथ यानी कि वो शख्स जो कि एंड्रॉइड रोबोट्स को बना सकता है और साथ ही उन्हें रिपेयर भी कर सकता है। और अब उसे ढूंढ लेने के बाद में ये लोग सी पी थ्री ओ की कोडिंग डिकोडिंग कर देते हैं, जिसकी मदद से अब सी पी थ्री ओ उस लैंग्वेज को डिकोड कर सकता था। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि अब सी पी थ्री ओ अपनी पुरानी सारी बातों को भूल चुका था, यानी कि उसकी पुरानी मेमोरी इरेज हो चुकी थी। इस डिकोडिंग से इन्हें ये पता चल जाता है कि वे फाइंडर डिवाइस कहाँ पर है और साथ ही अपनी फोर्स की मदद से रे को ये भी पता चल जाता है कि जहां पर वे फाइंडर डिवाइस अवेलेबल है वहीं पर ये लोग चिबाका को भी लेकर गए हैं। तो अब उसे बचाने के लिए ये सारे लोग उसी स्टार किलर बेस पर पहुंचते हैं जहां पर इस वक्त कायलो अपनी बाकी फर्स्ट ऑर्डर की टीम के साथ था और यहाँ पर इन सभी के बीच में एक दमदार मुकाबला होता है। यहाँ पर अगेन कायलो और साथ ही रे का आमना सामना होता है, जहां पर रे उसे बताता है कि तुम और कोई नहीं बल्कि एम्परर की पोती हो और तुम इसीलिए फोर्स का यूज कर पाती हो क्योंकि वो पावर्स उन्हीं से तुम्हें मिली है। तो रे पूछती है कि आखिर मेरे माँ बाप का क्या हुआ, तो कायलो उसे बताता है कि जब तुम छोटी थी एम्परर ने तभी एक जेडाई हंटर के जरिए तुम्हारे माता पिता को मरवा दिया ताकि तुम्हारे अंदर की पावर्स जाग सके। हालांकि ऐसा करने में वो भी मारा गया और तुम्हारे माता पिता ने तुम्हें एक चापू नाम के प्लेनेट पर छोड़ दिया। जहां एक तरफ तो इन दोनों की ये बातचीत चल रही थी, वहीं दूसरी ओर स्टॉर्म ट्रूपर्स आकर इन सभी को पकड़कर कमांडर के पास ले आते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें पता चलता है कि जनरल लिया का एक जासूस भी मौजूद था जो कि इन्हें बचाने की कोशिश करता है और ये सब अब रे को लेकर वहां से निकल जाते हैं। लेकिन ये बात कमांडर को काफी ज्यादा बुरी लगती है और वो उसे वहीं पर मार डालता है। यहाँ पर हम इन सभी को देख पाते हैं जो कि एक एंडोर प्लेनेट पर पहुंचते हैं, जहां पर इस वे फाइंडर को कायलो ने छिपा कर रखा था, मगर जैसे ही रे उसे उठाती है उसी वक्त वहां पर कायलो आ जाता है और इस बार इसके पास में एक नहीं बल्कि दो लाइट सेबर थी, जिसके बाद अगेन इनके बीच में फाइट होती है और अब कहीं रे उस वे फाइंडर का यूज करके एम्परर तक ना पहुंच जाए, इसलिए कायलो उस वे फाइंडर को वहीं पर नष्ट कर देता है। इन दोनों की इतनी घमासान लड़ाई में कोई भी इन्हें रोक नहीं सकता था। ये बस दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे थे, लेकिन फोर्स की पावर्स को जनरल लिया भी फील कर पा रही थी और वो जानती थी कि इन दोनों के बीच में अगर डिस्ट्रक्शन पैदा करना है तो वो सिर्फ वही कर सकती है, जहां पर वो अपनी फोर्स की मदद से अपने आप की ही जान ले लेती है और अपनी आखिरी सांस में कायलो को पुकारती है, जहां पर कायलो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और इसी बात का फायदा उठाते हुए रे उसे लाइट सेबर से मार देती है। लेकिन अब तो ये बात रे को भी पता चल चुकी थी कि उसकी लीडर यानी कि जनरल लिया मारी गई है। ये बात हालांकि इन दोनों को ही बुरी लगती है और ये दोनों काफी ज्यादा उदास हो जाते हैं, जिसके बाद रे ये डिसाइड करती है कि वो कायलो को बचाएगी और वो अपनी फोर्स की मदद से कायलो के शरीर में जो उसने लाइट सेबर से वार किया था उसे वापस से रीहील कर देती है। रे जानती थी कि जितनी बार भी इनकी आपस में लड़ाई होगी उतनी बार ह्यूमन सिविलाइजेशन का विनाश होगा, इसलिए वो भी ल्यूक की तरह उसी प्लेनेट पर जाकर बस जाती है और सारी जंग को खत्म करने की कोशिश करती है। लेकिन तभी उसे ल्यूक की स्पिरिट दिखाई पड़ती है और वो उसे मोटिवेट करते हैं कि तुम आखिरी जेडाई योद्धा हो और तुम्हें एम्परर को खत्म करना ही होगा। तो वो कहती है कि वो मेरे दादाजी हैं और मैं अब इस लड़ाई को और लड़ना नहीं चाहती। तो ल्यूक उसे बताता है कि वो एक डार्क फोर्स का मालिक है। अगर वो जिंदा रहा तो और भी कई सारे लोगों की जाने जाएगी। फर्क ये नहीं पड़ता कि तुम उसकी पोती हो, क्या पता तुम उसे हरा पाओ या नहीं हरा पाओ, मगर फर्क ये पड़ता है कि तुम अच्छे रास्ते पर हो और हमेशा अंत में सच्चाई की ही जीत होती है। इसलिए तुम्हें वापस जाना होगा और एम्परर को खत्म करना होगा। और साथ ही जाते वक्त ल्यूक उसे लिया का लाइट सेबर भी देता है और साथ ही उसे एम्परर की लोकेशन भी बताता है, जिसके बाद तो सीधा रे पहुंच जाती है एक्सिगोल प्लेनेट पर, जहां पर एम्परर मौजूद था। उसका साथ निभाने के लिए काइलो भी आ जाता है और अब ये दोनों मिलकर एम्परर के सामने खड़े होते हैं उसे खत्म करने के लिए। मगर ये तो एम्परर की एक चाल थी। वो इन दोनों की ही पावर्स को यूज करके अपने आप के शरीर के टूटे टुकड़ों को वापस से जोड़ने लगता है, खुद को पूरा करने लगता है। इस पूरे प्रोसेस में रे काफी ज्यादा घायल हो जाती है। एक वक्त तो ऐसा आता है जब वो अपनी आखिरी सांस लेती है, लेकिन तभी काइलो उसकी मदद करता है और अपनी फोर्स की ताकत से उसमें जान फूंक देता है। मगर ऐसा करने में खुद उसकी ही जान चली जाती है। मगर अब तो रे को बहुत ज्यादा गुस्सा आ चुका था और वो अब ल्यूक और लिया दोनों ट्विंस के लाइट सेबर्स लेकर डार्क फोर्स के मालिक एम्परर की शक्ति को उसी पर उलटवार कर देती है और इसी के साथ एम्परर का विनाश होता है। इस मूवी की एंडिंग में हम ये देख पाते हैं कि अब रे पहुंचती है सीधा टटूइन ग्रह पर और वहां पर एक जमीन में ल्यूक और लिया दोनों भाई बहन के लाइट सेबर्स को दफना देती है। तभी वहां पर एक औरत उसे ऐसा करते हुए देख लेती है और वो पूछती है कि आखिर तुम कौन हो, तो वो बताती है कि वो है रे स्काईवॉकर, यानी कि अब एक तरीके से रे ने उन्हें ही अपना गार्जियन मान लिया था। और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ में ये शानदार कहानी यहीं पर खत्म होती है। देखा जाए तो टटूइन ग्रह से इस पूरे यूनिवर्स की स्टार्टिंग हुई थी, जहां से एनाकिन स्काईवॉकर आया था और अब उसी के ग्रह से ये मूवी भी खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसके बाद मैं एक और दमदार सीरीज लेकर आने वाला हूं जिसके अंदर तीन यूनिवर्स मिलने वाले हैं, एलियन यूनिवर्स, प्रीडेटर यूनिवर्स और साथ ही ब्लेड रनर यूनिवर्स। उन तीनों को कंबाइंड करके एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बहुत ही शानदार सीरीज आप लोगों के लिए लेकर आने वाला हूं। और साथ ही जाने से पहले आप लोगों को एक खास बात बता दूं, Hitesh Nagar चैनल को बनाने के पीछे मेरा रीजन ये था कि चाहे कोई मूवी ट्रेंडिंग में हो या ना हो, मगर ये चैनल आपको वो सीरीज प्रोवाइड करवाएगा जिसके कभी आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट देखकर दूसरे पार्ट छोड़ दी हो और या फिर उनके सीक्वल्स पार्ट देखे और प्रीक्वल कहीं ना कहीं छूट गए हों, क्योंकि इसी की कंटिन्यूएशन में मैंने हैरी पॉटर सीरीज के complete parts, Pirates of the Caribbean, Twilight, MCU, DCEU, Fast and Furious, John Wick, Matrix और अंडरवर्ल्ड जैसी बड़ी बड़ी फ्रेंचाइजीज को एक्सप्लेन किया है। और अब बारी आने वाली है एक बहुत ही दमदार फ्रेंचाइजी की। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।